मालवा सभ्याचारक मंच Punjab की तरफ से आयोजित किया जा रहा लोहड़ी मेला इस बार मुल्लापुर दाखा में मनाए जाने की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। इस सिल्वर जुबली समारोह पर नवजन्मी बच्चियों व मंच के ओहदेदार व समाज सेवी जगपाल सिंह खंगूड़ा, पंजाबी फिल्मों के hero Ranjit Bawa, golden star Malkeet Singh व अन्य शख्सियतों को मेले के दौरान अवार्ड देकर सम्मानित किया जाएगा। We are here in Smart City Ludhiana to introduce you to the founder of Punjabi Cultural Society, Mr. Ravinder Ranguwal ji. उन्हें कौन नहीं जानता, उन्होंने अभी तक वो सर्विसेज देते आ रहे हैं पंजाबी कल्चर को प्रमोट करने के लिए। तो चलिए उनसे शेयर करते हैं कुछ good moments. Hello sir, welcome to Times Punjab TV.
Thank you ji time TV ਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ਿਪਰਾ ਮੈਡਮ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ।
Thank you sir. Sir सबसे पहले हम स्टार्ट करें, आप हमें हमने जैसे सुना स्टार्टिंग जब आपने अपनी लाइफ में की थी तो आप एक फोक डांसर थे, तो उसके बाद आपने काफ़ी प्रमोट किया अपनी लाइन को, आप लिरिसिस्ट भी हैं, भंगड़ा के कोच भी रह चुके हैं और काफ़ी कुछ आपने किया पंजाबी कल्चर कल्चर को आगे बढ़ाने के लिए। तो आप अपने बताइए स्टार्टिंग जर्नी आपकी कैसे स्टार्ट हुई और फैमिली से आपको कितना मोटिवेशन मिला आपको?
आ, मैडम एक्चुअली मैं गांव से हूँ तो मेरे जो एक्चुअली पंजाबी सभ्याचार है वो गुड़ती में मेरे को मिला है Punjab एक गांव से छोटे से गांव रंगूवाल मेरा गांव है। तो पहले मैं भंगड़े में था तो भंगड़े के मैं थर्टी वन कंट्री रिप्रेजेंट कर चुका हूँ गवर्नमेंट of इंडिया दिया और अलग अलग कंट्री में जाकर प्रोग्राम करने का मौका भी मिला है। तो लेकिन जो भंगड़े डालते हैं ना एक बात आपको बता दूं भंगड़े वालों के मन में हमेशा चलता रहता है कि हम ये करें वो करें इससे आगे करें हम गा भी सकते हैं थिएटर में भी जा सकते हैं। तो इसी को लेकर हमारे कल्चर के जुड़े होने के कारण हमको चाह के हम किसी इससे आगे क्या होगा। फिर मैं कोरियोग्राफी में चला गया डायरेक्शन में चला गया। उसके बाद हमने आ, मैं फाउंडर भी हूँ Punjab कल्चरल सोसाइटी का। तो वो करते करते समय आगे बढ़ता गया जी। मैं साढ़े पाँच सौ के करीब म्यूज़िक एल्बम डायरेक्ट कर चुका हूँ। आज जितने भी सिंगर हैं Punjab के सभी सिंगरों के कर चुका हूँ।
तो सर वो आपका जो भंगड़ा कोच उस टाइम का आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, या आपके ब्लड में ही आपके हेरिडिटी फैक्टर था कि किसी और ने भी आपके पेरेंटल साइड में इस लाइन में कभी किसी ने ऐसा किया या फर्स्ट है आगे आए जो आपने पंजाबी कल्चर को प्रमोट किया है?
नहीं नहीं जी मैं घर में कोई नहीं है ऐसा।
okay.
मैं ही था सिर्फ मेरे मन में था बनने का तो सा मेरे मन में सोच तो ये थी पढ़ाई में कि मैं जज बनूं लेकिन वो जज वो तो नहीं बन सका लेकिन भंगड़े का जज ज़रूर बन गया। और अभी कल्चर एक्टिविटी होती है वो मैं बाहर भी University of Toronto medical university Chicago वहाँ भी जाकर जजमेंट देता हूँ।
तो म्यूज़िकल लाइन में आपका आना कैसे हुआ और ये इंटरेस्ट आपका कब से डेवलप हो गया कि म्यूज़िक एल्बम्स में आपने सॉन्ग्स लिखने भी हैं, उनकी एडिटिंग भी करनी है और आगे उनको मतलब सिंगर्स को भी आगे लेके आना है, तो वो आपका इंटरेस्ट सीधा डांस से उस लाइन में कैसे चला गया?
अच्छा लगता है। आ, भंगड़े के बाद मैं बता रहा था आपको कि जलंधर दूरदर्शन पे प्रोग्राम आते थे नए साल के ना पहले वो बहुत लोग देखते उनको।
सबसे बढ़िया Punjab में एक एक चीज़ होती थी तो दूरदर्शन प्रोग्राम का नए साल का जो होता था, तो वो मेरे जब देखते थे तो बड़ा अच्छा लगता था। तो सोचा कि इसमें जाकर हम भंगड़ा डालें तो मन को खुशी होती थी। तो लेकिन एक दिन चला गया, मेरा फ्रेंड था, उसके साथ मैं जब गया तो वो वहाँ शूटिंग चल रही थी जलंधर दूरदर्शन में। तो मैंने उनको बोला कि यार मेरा दिल कर रहा है यहाँ मैं भंगड़ा डालूँ। उन्होंने मेरे को एक आ, ऐसी बात बोली, लेकिन मैं उनका धन्यवाद करता हूँ क्योंकि वो बात मेरे को कहाँ लेकर गई वो मेरे को पता है। उसने बोल दिया कि ये तेरे बस की बात नहीं है, दम चाहिए, ये आप में नहीं है। जब उन्हें ये बोला तो मैंने मन में धार लिया, तो देखता वो उसके बाद मैंने बहुत मेहनत की। तो नेक्स्ट ईयर में मैंने वहाँ भंगड़ा भी डाला। तो उससे जो नेक्स्ट ईयर था उसमें उसमें मैंने कोरियोग्राफ की प्रोग्राम की। तो कोरियोग्राफ के बाद सुरजीत बिंद्रखिया वहाँ जब मैं उनका सॉन्ग कर रहा था तो वहाँ मेरे मन में आया कि क्यों ना हम शूट करें। तब शूट का इतना नहीं चलता था, तो मैंने वहाँ सोचा कि हम आउटडोर में जाकर शूट करते हैं। पहले क्या होता था, पहले स्टूडियो में चल लेकर जाते थे सिंगर को और वहाँ बस उसको गवाया और तोड़ दिया। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होता था, भंगड़े और गिद्दे के आर्टिस्ट वहाँ पीछे खड़ा दिए, उनको भंगड़ा डाला और ख़त्म कर दिया। तो तब मैंने सुरजीत बिंद्रखिया जी से स्टार्ट किया। उनका गाना मेरे को अभी ज़्यादा, ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨਹੀਂ ਦੁੱਧ ਵਿਕਦਾ ਤੇਰਾ ਵਿਕਦਾ ਜੈਪੁਰੇ ਪਾਣੀ, वो फर्स्ट सॉन्ग हमने चंडीगढ़ में पंचकूला में शूट किया था। तो उससे आगे बस सफ़र बढ़ता गया, फिर तो बात चलती गई चलती गई चलती गई।
जैसे लोहड़ी का फेस्टिवल आता जा रहा है, हमने सुना कि आप स्पेशली गर्ल्स के लिए लोहड़ी मतलब सेलिब्रेट करने जा रहे हैं, जो यहाँ पे आज लड़कियों को बहुत ज़्यादा मतलब हम देखते हैं अभी थोड़े दिन पहले ही हमने देखा कि केनाल में एक छोटी सी लड़की न्यू बॉर्न बेबी का हमें मतलब डेड बॉडी देखने को मिली। बट आपको क्या लगता है क्यों Punjab में इतना एजुके इतना एजुकेशन होने के बाद भी लोगों में अवेयरनेस नहीं आ रही? तो स्टिल आप जो एक फंक्शन ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं लोहड़ी का स्पेशली गर्ल्स के लिए, तो आपको कैसे लगता है कि लोगों में वो मैसेज पहुंचेगा आपका जो आप स्पेशली लोहड़ी का फंक्शन गर्ल्स के लिए ऑर्गेनाइज कराने जा रहे हैं?
देखिए, मैं आप आप बात आपको एक बात बोलना चाहता हूँ। मेरी हिंदी थोड़ी सी रुकती है, मैं पंजाबी ज़्यादा बोलता हूँ, तो सॉरी उसके लिए। तो क्या है कि मैं तो जब से इस प्रोग्राम के लगा हूँ, मैं दिल से लगा हूँ। वो मेरी राजनीति वाली बात नहीं है। कुछ लोग आते हैं, कुछ राजनीति वाले होते हैं, वो मेरी सोच नहीं है। मैं दिल से करता हूँ कि हमको इज्जत करनी चाहिए। मेरे भी उस प्रोग्राम शुरू होने के बाद मेरी मैरिज हुई, मैरिज के बाद मेरे दो बेटी हैं, दो बेटियाँ हुई, मैंने बेटियों की पूरी लोहड़ी मनाई है। तो लोगों को वो डब्बे भी दिए हैं जो लड़के होने के बाद देते हैं। तो मेरे, क्योंकि मैं मन से करता हूँ, ठीक है ना, मेरे को बहुत खुशी है क्योंकि मैं किस्मत वाला हूँ जिनको लड़कियाँ मिली हैं, क्योंकि भगवान भी उसी को देता है जो लड़कियों की इज्जत करना जानता हूँ। तो हमारा ये मैसेज है लोगों के लिए, वो तो नहीं है कि हम किसी को चेंज कर देंगे, लेकिन मैसेज है कि लोगों क्योंकि जो एक मैं आपको बात बोलना चाहता हूँ, ਮੈਂ ਅਣਖੀ ਧੀ Punjab ਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰਾਂ ਗਈਆਂ ਲੱਗ, ਸਾਰੇ ਭੁੱਲ ਗਏ ਨੇ ਉਸ ਕਰਮ ਨੂੰ, ਮੇਰੀ ਹੋਂਦ ਤੋਂ ਤੁਰਿਆ ਜੱਗ, ਉਹ ਮੈਂ ਧੀ ਰਾਣੀ ਹਾਂ ਮਾਂ ਦੀ ਤੇ ਬਾਬਲ ਦੀ ਹਾਂ ਪੱਗ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰਾ ਵੀਰ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਸੂਰਮਾ ਤੇ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਦੀ ਭੈਣ, ਮੇਰੀ ਦਾਦੀ ਭਾਗੋ ਮਾਂ ਸੀ ਤੇ ਦੁਰਗਾ ਮੈਨੂੰ ਕਹਿਣ, ਮੈਂ ਰਣਭੂਮੀ ਦੀ ਸ਼ੇਰਨੀ ਕਦੇ ਜ਼ੁਲਮ ਨਾ ਕਰਦੀ ਸਹਿਣ, ਮੈਨੂੰ ਪੰਜ ਦਰਿਆਵਾਂ ਪਾਲਿਆ, ਰੱਬਾ ਸਦਾ ਹੀ ਵਗਦੇ ਰਹਿਣ, ਰੱਬਾ ਸਦਾ ਹੀ ਵਗਦੇ ਰਹਿਣ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਲੋਕ ਉਸ ਜੱਗ ਜਨਨੀ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸਾਨੂੰ ਯਾਦ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਜੇ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਕਿਉਂ ਆਏ ਹਾਂ, ਜੇ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਹੁੰਦੇ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੁੜੀਆਂ ਦੀ।
थैंक यू सर, आपने बहुत अच्छा मैसेज दिया हमें and thank you so much sir for giving us your precious time. तो ये थे हमारे साथ रविंद्र रंगूवाल जी, जो पंजाबी कल्चर को स्पेशली प्रमोट कर रहे हैं आज आज के टाइम पे भी। तो हमें लगता है स्पेशली पंजाबीज़ को एक बहुत अच्छा मैसेज मिला है कि जो उनकी खुद की दो डॉटर्स होने के बाद वो उन्होंने उन, उनकी लोहड़ी सेलिब्रेट की और अब वो खुद भी थर्टीन इलेवेंथ को जो एक फंक्शन होने जा रहा है जिसमें स्पेशली गर्ल्स की लोहड़ी लोहड़ी सेलिब्रेट होएगी। तो हम सब चाहते हैं कि आप उनका एक मैसेज आप सब तक एक बहुत मोटिवेशनल मैसेज लेके पहुँचे। कैमरामैन अमनदीप के साथ शिप्रा पसरीजा, Times Punjab टीवी।